लाइफ में ना कभी कभी ऐसी चीज़ को हम लोग एक्सेप्ट करने लग जाते हैं जो हमारी पुरानी यादें और पुरानी संस्कृति से जुड़ा होता है और आज वही सभी लोग एक्सेप्ट करने लग गए हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे न्यू व्लॉग में और आप सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा। I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। मैं आप लोगों को यहाँ पे ना गमले दिखा रही थी कि जैसे कि हम लोग छुट्टी से जब वापस आए थे ना तो गमले में जितने भी प्लांट्स थे ना काफ़ी मर चुके थे और जो प्लांट्स थोड़े लग रहे थे कि जी सके तो वो पानी डाल डाल के बहुत अच्छे से तैयार हो भी चुके हैं। और जो गमला खाली हो गया है उसमें ना इन्होंने रेड वाला साग लगा दिए हैं और काफ़ी अच्छे से निकल भी गए हैं। और यहाँ देखिए मैं आ चुकी हूँ अपने किचन में अब बर्तन धोने के लिए। तो क्या हुआ ना कि बच्चे तो स्कूल जा चुके थे और उनका नाश्ता वगैरह टिफ़िन वगैरह तैयार करके मैंने बच्चों को भेज दिए हैं और इस समय जो बर्तन पड़े हुए हैं उसे मैं साफ़ कर रही हूँ। तो हस्बैंड जी तो आजकल ऑफिस नहीं जा रहे हैं तो उन्हें मुझे लंच वगैरह देने का झंझट अभी नहीं हो रहा है क्योंकि छुट्टी पे है तो भाई वो मेरे साथ ही है अभी। और देखिए यहाँ पे किचन विचन हम क्लीन कर लेंगे। और हाँ, अभी हस्बैंड जी को मैंने नाश्ता वगैरह दे दिए थे तो उनके भी सारे बर्तन वगैरह मैंने साफ़ कर दिए जैसे कि आप लोगों ने देखा है। और उसके बाद में जो सामान इधर उधर बिखरा है तो इन्हें मैं सबको हटा दूँगी। तो आजकल जैसे छुट्टी पे रहो ना तो मैं भी थोड़ी सी ना ढीली सी पड़ गई हूँ। जैसे हस्बैंड ऑफिस जाते हैं ना तो हर काम का एक प्रॉपरली टाइमिंग सेट हो जाता है। और यहाँ पे हम कर लेंगे थोड़ी सी डस्टिंग। और फ्रेंड्स सच बताती हूँ मैं गर्मी में इतना मतलब डस्ट वगैरह बैठ जा रहे हैं ना हर एक सामान पे कि बहुत मुश्किल हो जा रहा है। मतलब डेली मुझे साफ़ करना ही पड़ रहा है हर सामान को, क्योंकि इतने सारे धूल वगैरह जैसे हवा वगैरह चलती है ना तो काफ़ी धूल बैठ जा रहे हैं। तो जैसे कि मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर करना चाह रही हूँ, अब तक मैं ना वीडियो डेली अपलोड नहीं कर रही थी, लेकिन अब मैं पूरी तरह से कोशिश करूँगी कि वीडियो को डेली रेगुलर बना के रखूँगी। और प्लीज़ अपना प्यार भी जो आप लोग बनाए रखना। और प्लीज़ अगर आप लोग ना मेरी वीडियो को अगर थोड़ा देखते हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दिया करो फ्रेंड्स, क्योंकि ना लाइक आपका ना बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। और अगर आप लोगों को थोड़ी सी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दिया करो और शेयर भी कर दिया करो। तो फ्रेंड्स ये बीच में मैं कभी नहीं बोलती हूँ, लेकिन क्या है ना कि जैसे आप लोग लास्ट तक वीडियो नहीं देख पाते हो इसलिए आज मैं बीच में ही आप लोगों को अपना जो बात है वो शेयर की हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए अब यहाँ पे ना मेरा जो झाड़ू है, झाड़ू मैंने सारे घर को लगा लिए थे और यहाँ ना अब ये लास्ट मेरा बेडरूम बचा था। जैसे कि ये जो बेडरूम है ना इसे अलग से झाड़ के मैं निकालूंगी, क्योंकि इतने आजकल जैसे बाल टूट रहे हैं ना फ्रेंड्स कि जब भी झाड़ू ना तो पूरे बाल ही बाल दिखाई देते हैं सच में, इसलिए मैं ना ये रूम को अलग से सेपरेटली <laughs> झाड़ देती हूँ। और आ चुकी हूँ बालकनी में पोछा लगाने के लिए। तो जैसे जैसे कि आप लोग मुझे बालकनी को अधिकतर धोते हुए देखते होंगे, लेकिन क्या है ना जैसे हवा और तूफान चलने से ना काफ़ी मिट्टी हो गया था तो मैं पहले एक दिन पहले ही इसे ना अच्छी तरह से शाम को धो दिए थे, तो उतना साफ़ करने के लिए नहीं था, इसलिए मैं अभी पोछा ही लगा रही हूँ। और सभी तरफ से मेरा बाहर बाहर पोछा हो चुका था, अब बस अंदर ही अंदर मुझे पोछा लगाना है। तो अंदर पूरी तरह से अच्छे से पोछा लगा के ये मेरा जो लास्ट काम पोछा का ही होता है, उसके बाद में बाथरूम वगैरह क्लीनिंग करने के बाद में फिर मैं नहा लेती हूँ। तो यहाँ पे देखिए लास्ट मेरा पोछा हो गया है और अब मैं नहाने चले जाऊँगी। और उसके बाद मैं आ चुकी हूँ किचन में। अब मुझे बनाना है लंच। सुबह तो मैंने लौकी की सब्ज़ी बना दी थी और बच्चों को टिफ़िन में लौकी की सब्ज़ी दिए थे। और देखिए अभी मैं दाल बना लूँगी क्योंकि सुबह की लौकी की सब्ज़ी बची हुई है। तो अब देखिए जो मैं तड़का लगा रही हूँ ये है हमारे पुराने ज़माने का जो हांडी बोलते हैं हमारे यहाँ, mitti ke bartan जो होते हैं। और हमारे यहाँ ना ये ब्लैक कलर का ही होता है। और इस बार जब मैं गाँव गई ना तो ये हांडी लेके आई हूँ। मुझे लगा कि क्यों ना हम फिर से अपने पुराने रीति रिवाज और पुराने कल्चर के पास चले जाते हैं। और सच में फ्रेंड्स आजकल फिर से ना लोग फिर से पुराने ही ज़माने की जो हांडी या mitti ke bartan है ना उसी को लोग ख़रीदने लग गए हैं। हालांकि जो मिट्टी का बर्तन है वो काफ़ी अलग अलग डिज़ाइन से आ रहा है, लेकिन लोग ना फिर से पुराने ज़माने की ओर जाने लग गए हैं। और हांडी का देखा आपने फ्रेंड, जैसे कि ना हांडी को मैंने गैस से हटा भी दी हूँ ना, फिर भी उसमें उबाल आ रहा था, है ना, क्योंकि मिट्टी जो होता है वो काफ़ी देर तक गर्म रहता है। तो यहाँ देखिए दाल बन चुका था, चावल भी मेरा बन के तैयार हो गया था। तो चावल है जो हम, मैं, मेरे हस्बैंड और मेरी बेटी खाएगी। और बेटे के लिए स्पेशल मुझे रोटी बनाना पड़ता है क्योंकि वो ना चावल पता नहीं पसंद ही नहीं करता है खाना। तो यहाँ मेरा खाना प्रॉपरली बन के तैयार हो चुका था। और यहाँ पे अब मैं दोनों बच्चों के लिए ना नींबू पानी बना के रख दूँगी, क्योंकि जैसे आजकल गर्मी ज़्यादा हो रही है, बच्चे जब आते हैं तो उनके लिए यहाँ पे दो गिलास नींबू पानी बना के रख दूँगी। और आते ही जैसे कि ना उनको थोड़ा सा नींबू पानी दे दो तो काफ़ी उनको रिलीफ मिलता है। रेडी जैसे कि आएंगे मुँह हाथ धोने से पहले उनको नींबू पानी दे दूँगी। और ये देखिए मैंने पता है गांव से ना दो बर्तन लेके आई हूँ मिट्टी के हांडी की तरह। तो ये जो देख रहे हो ना इसमें मैं यहाँ पे दही जमाने के लिए रख दूँगी। तो दूध को ना थोड़ा सा जमा ली हूँ, सॉरी गर्म कर ली हूँ मैंने हल्का सा। और उसके बाद में दही मेरे पास में ख़त्म हो गया था, मेरी बेटी ने ना पूरा ही इसमें से दही निकाल के खा ली थी, तो मुझे फिर से दुकान से दही लाना पड़ा। और यहाँ पे मैंने दही जमाने के लिए रख दी और बहुत अच्छा उसमें दही बनता है फ्रेंड्स। और यहाँ दोनों बच्चों को नींबू पानी दे दी हूँ। उसके बाद में बच्चे रेडी वगैरह हो चुके थे और अब हम यहाँ निकालेंगे खाना। और आ जाइए आप लोग भी खाना खाने के लिए। तो यहाँ लौकी की सब्ज़ी, दाल और सलाद के साथ में आप लोग भी आ जाइए। और ये देखिए मेरा बेटा जो है ना, ये जो जितने सलाद दिख रहे हैं ना इसमें पता नहीं ये मतलब साल्ट डाल रहा था, वो जो काला नमक होता है ना वो काफ़ी डाल दिया था और बहुत ज़्यादा नमक लग रहा था।
और यहाँ मैं निकाल लूँगी अब तीनों को चावल, यहाँ पे हम तीनों खाएंगे चावल। यहाँ देखिए अब खाना पीना होने के बाद में जो बर्तन है ना उसमें थोड़ी थोड़ी सब्जी वगैरह रखी है तो उनको मैं हटा लूँगी और फिर से यहाँ पे अपना बर्तन वगैरह साफ़ कर लूँगी। तो एक हाउस वाइफ का काम ना फ्रेंड्स, सुबह से लेके जो मेरा काम शुरू हुआ था तो अभी दोपहर के बज गए हैं तीन, क्योंकि खाना खाते खाते बच्चे दो बजे आते हैं ना, तो खाना खाते खाते थोड़ा सा टाइम हो ही जाता है। और यहाँ पे मैं बर्तन भी अभी इसी वक्त क्लीन करके रख दूँगी तो थोड़ा ये जो काम होता है ना शाम का जो ख़त्म हो जाता है। तो देखिए हमारा जो पुराना ज़माने का जो परंपरा है ना, हर कोई आजकल एक्सेप्ट करने लग गया है और सचमुच में हमारे सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है। क्योंकि लोग देखिए फ्रेंड, जैसे कि ना पहले के ज़माने में कहते हैं सेहत के लिए मतलब कि एक होता है ना कि पीतल का या फिर मिट्टी का बर्तन यूज़ करना चाहिए, एल्युमिनियम का इतना अच्छा नहीं होता है। तो ऐसा तो नहीं है कि हम पूरा एल्युमिनियम की चीज़ को बंद कर दें, क्योंकि ये रोज़मर्रा की <laughs> ज़िंदगी है और हम उसे पूरी तरह से बंद तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन हाँ जितना हो सके उतना ज़रूर अपनी लाइफ के साथ में मतलब अपने सेहत के लिए थोड़ा बहुत जितना हो सकता है उतना ज़रूर हम लोग एक्सेप्ट करेंगे। तो देखिए सारा बर्तन हो गया था और ये मिट्टी का बर्तन है तो इसे स्पेशली थोड़ा सा अलग से धो रही हूँ ताकि कि टूट ना जाए। तो यहाँ धो धा के मैं इसे रख दूँगी और यहाँ सारा टोटली मेरा काम हो चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो सामान है वो मैं थोड़ी बहुत सेट कर दूँगी, जैसे कि जहाँ का सामान वहीं रख दो ना तो सही रहता है। और ये मिट्टी के बर्तन को काफ़ी अच्छे से रखना पड़ता है, नहीं तो टूटने का भी डर होता है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं न्यू व्लॉग में। Okay bye bye.